आप लोगों ने हाल ही में देखा होगा कि दिल्ली में जो jama masjid है, इसमें महिलाओं के प्रवेश पर प्रतिबंध लगा दिया गया था। बाद में आपने देखा है कि उपराज्यपाल को हस्तक्षेप करना पड़ा, उसके बाद इस निर्णय को वापस ले लिया गया है। और इससे पहले आप लोगों ने एक सबरीमाला प्रकरण सुना होगा, और जिसमें आप देखिए उस मंदिर में महिलाओं के प्रवेश पर प्रतिबंध था। बाद में आपने देखा है कि उसमें अदालत को हस्तक्षेप करना पड़ा और अदालत के निर्णय के बाद ही महिलाओं का प्रवेश उसमें होना शुरू हुआ। और 2018 में आपने देखा होगा फैसला दिया था। तो आप देखिए कि हमारे देश के जो धर्म गुरु हैं ये भी अजीब तरह की परिभाषाएँ गढ़ते रहते हैं। और आप देखिए कि आप सोचिए कि इन्हें जो महिलाएँ जन्म दे रही हैं वो अछूत हैं, ये, ये छूत मतलब ये आप देखिए स्वच्छ हैं, अजीब परिभाषा है। और आप देखिए कि ऐसा किसी भी धर्म में आप लोग कहीं कोई प्रतिबंध की बात नहीं कही गई है, बस ये धर्मगुरु हम लोग देखते हैं अपने हिसाब से परिभाषाएँ गढ़ते रहते हैं। और jama masjid की अगर हम लोग बात करें तो आप देखते हैं कि दिल्ली में आप लोगों को देखने को मिलेगी और भारत की सबसे बड़ी मस्जिद में से एक है ये दिल्ली। और इसका काम बनना शुरू हुआ था 1650 से और 1656 में ये पूर्ण हो गया था इसका काम, और शाहजहां के द्वारा इसे बनवाया गया था। दिल्ली में आप लोग इसे देखेंगे, ठीक है। और दिल्ली की अगर हम लोग बात करें तो आप देखेंगे ये दिल्ली है और अरविंद केजरीवाल यहाँ के मुख्यमंत्री हैं, केंद्र शासित प्रदेश है दिल्ली। और आप देखेंगे दिल्ली में विधानसभा सीटों की बात करें तो 70 सीटें हैं और राज्यसभा में 3 सीटें हैं, लोकसभा में 7 सीटें देखने को मिलेंगी। और यहाँ के उपराज्यपाल की बात करें तो बी के सक्सेना साहब देखने को मिलेंगे, सक्सेना साहब। तो इसके लिए मस्जिद से संबद्ध अधिकारियों का तर्क था कि कुछ महिलाएँ पूजा स्थल की पवित्रता का सम्मान नहीं कर पाती हैं और जैसे मस्जिद परिषद में वीडियो बनाना आदि। तो आप ये ये कह रहे हैं मस्जिद के जो रखवाले हैं वो कह रहे हैं कि इसलिए हमने इस पर रोक लगा दी थी। महिलाओं की मस्जिद प्रवेश पर इस्लामी कानून क्या कहता है? तो आप देखेंगे कि इस्लामी कानून कुरान कहीं भी महिलाओं को नमाज के लिए मस्जिदों में जाने से मना नहीं करता है और कुरान नमाज के लिए लिंग तटस्थता की बात भी करता है। और 5 दैनिक प्रार्थनाओं से पहले अजान का उच्चारण किया जाता है और अजान प्रार्थना के लिए पुरुषों महिलाओं दोनों हेतु एक समान नियंत्रण है, निमंत्रण है जो उपासकों को याद दिलाता है नमाज और सफलता के लिए जाओ।
और इसके बाद आप देखेंगे कि वैश्विक परिदृश्य की बात करें दुनिया भर की, तो पूरे पश्चिम एशिया में महिलाओं की नमाज के लिए मस्जिद में मस्जिद में आने पर कोई प्रतिबंध नहीं है। भारत में ही आप देखिए नई परंपरा शुरू की जा रही है। अमेरिका और कनाडा में भी महिलाएँ नमाज के लिए मस्जिदों में जाती हैं और रमजान में विशेष तरावीह की नमाज और धार्मिक पाठ के लिए भी वहाँ इकट्ठा होती हैं। आपने देखा होगा भारत में इस तरह की देखने को नहीं मिलते हैं, लेकिन आप देखिए रोक भी नहीं है, महिलाएँ चाहें तो जा सकती हैं। और राष्ट्रीय परिदृश्य की बात करें तो भारत में जमात ए इस्लामी और अहल ए हदीस संप्रदाय द्वारा संचालित या स्वामित्व वाली कुछ ही मस्जिदों में महिला उपासकों के लिए प्रावधान है। अधिकांश मस्जिदों में महिलाओं की मस्जिदों में प्रवेश पर स्पष्ट रूप से रोक नहीं है, लेकिन महिलाओं के लिए नमाज हेतु तैयार या उनके लिए अलग प्रार्थना क्षेत्र का कोई प्रावधान भी नहीं है। ये केवल पुरुषों को ध्यान में रखकर बनाए गए हैं और इन संदर्भों संदर्भों में वे केवल पुरुष तटस्थता में सीमित हो जाते हैं। और विद्वानों की अगर हम लोग राय की बात माने तो अधिकांश इस्लामी विद्वान इस बात से सहमत हैं कि नमाज घर पर पढ़ी जा सकती है, लेकिन यह केवल समूह में ही अदा की जा सकती है, इसलिए मस्जिद लाने जाने का महत्व है। अधिकांश इस बात से भी सहमत हैं कि बच्चों के पालन पोषण और अन्य घरेलू जिम्मेदारियों को ध्यान में रखते हुए महिलाओं को मस्जिद न आने की छूट दी गई है और औपचारिक रूप से उनके मस्जिद प्रवेश की मनाही नहीं है, वो चाहे तो जा सकती हैं, पर आप देखिए उन्हें सहूलियत होती है घर में तो घर में ही पढ़ लेती हैं। प्रतिबंध के पीछे कानून की बात करें तो भारत के संविधान के अनुसार पुरुषों और महिलाओं के बीच पूर्ण समानता की बात की गई है। संविधान का भाग तीन आप लोग पढ़िए, मौलिक अधिकारों को आप लोग पढ़ते हैं। हाजी अली दरगाह मामले में उच्च न्यायालय ने महिलाओं को दरगाह पर तक वांछित पहुँच प्रदान करने के लिए संविधान के अनुच्छेद पंद्रह, सोलह और अनुच्छेद पच्चीस का हवाला दिया था और सर्वोच्च न्यायालय के समक्ष याचिकाएँ दायर की गई थी, जिसमें देश भर के सभी मस्जिदों में महिलाओं के प्रवेश की मांग की गई थी और सर्वोच्च न्यायालय ने इसे सबरीमाला मामले से जोड़ दिया था, जिसकी हम लोग हम लोगों ने बात की ना। ये आप देखें केरल की बात हो रही है, तिरुवनंतपुरम इसकी राजधानी, इसकी सीमा कर्नाटक और तमिलनाडु से आप लोग देखेंगे, ठीक है, तो ये भी याद रखिएगा। और सर्वोच्च न्यायालय की बात करें तो अदालत सर्वोच्च न्यायालय सर्वोच्च अदालत की बात हो रही है। संविधान के अनुच्छेद 124 के तहत इसकी स्थापना की बात कही गई है और 28 जनवरी 1950 में इसकी स्थापना हुई थी। वर्तमान में चौंतीस न्यायाधीश देखने को मिलेंगे, एक आपका मुख्य न्यायाधीश, तैंतीस अन्य न्यायाधीश, और इनके सेवानिवृत्ति की उम्र पैंसठ साल रखी गई है। और इस तरह की घटनाएँ पहले भी हुई हैं। 2011 में मुंबई में पंद्रहवीं सदी की बेहद लोकप्रिय दरगाह हाजी अली दरगाह के परिसर में एक ग्रिल लगा दी गई थी, जिसमें महिलाओं को उसमें उससे आगे जाने पर रोक लगा दी गई थी। इसके बाद कुछ महिलाओं ने इसके समाधान के लिए दरगाह प्रबंधन से गुहार लगाई थी। हालाँकि उनके अनुरोधों को अस्वीकार किया जाने किए जाने के बाद उन्होंने इस प्रक्रिया में और अधिक महिलाओं को शामिल किया और हाजी अली फॉर ऑल नामक एक अभियान भी शुरुआत की थी। और भारतीय मुस्लिम आंदोलन के नेतृत्वकर्ता ने मुंबई उच्च न्यायालय बॉम्बे उच्च न्यायालय की ओर रुख किया था और न्यायालय ने वर्ष 2016 में उनके पक्ष में फैसला किया था। तो आप लोगों को मालूम होना चाहिए कि मंदिर हो चाहे मस्जिद हो, कहीं कोई प्रतिबंध नहीं है, महिलाएँ भी जा सकती हैं। और सबसे आप देखिए उन पर हंसी आती है जो इस तरह की सोच रखते हैं कि आप देखिए कि वो अछूत हो गए जो आपको जन्म दे रहे हैं और आप, आप एक तरह से बड़े वो हो गए। तो यही बात आप सोचिए कि बड़े स्वच्छ को पूरा वो बांटते फिर रहे हैं आप। चलिए खैर आप लोग याद रखिएगा कोई अछूत नहीं है। और आप देखते हैं संविधान है हमारा, मौलिक अधिकार दिए गए, सबके बराबरी की बात करते हैं, न धर्म जाति लिंग किसी समुदाय किसी आधार पर आप देखिए कोई भेदभाव नहीं किया जा सकता है।